दोस्तों नवस्तकार Apple Classes की तरफ से मैं Anand Shiraustov फिर एक आपके सामने और आज आपको मैं Accent Word The Future वैसे इसको Future Tense लोग बोलते हैं लेकिन Future कोई Tense नहीं होता है Future इस फॉर्म अप टेंस Future जो है Tense का एक फॉर्म होता है लेकिन Future Tense बोला जाता है और आज आपको मैं Future Tense की बारे में बताऊंगा और वो भी Future Tense में आपको मैं बताऊंगा कि हिंदी बोलते समय जब हम गाग ये गी के साथ कोई sentence ख़तम करते हैं चाहिए पॉजिटिव हो निगेडिव हो इंट्रोगेडिव देखिए बार बार में बताता हूं कि English बहुत ही जरूरी हो गया है आप सब के लिए और हम सब के लिए चाहे आप कितने भी पड़े लिखे हो अगर आपको इंग्लिश बोलना नहीं आ रहा है तो साथ आप अधूरे हैं पड़ाई में क्योंकि जरूरत बन गई है बिना English बोले आप कहीं भी सब्सक्राइब नहीं कर पाएंगे और इसी को ध्यान में रखते हुए मैं अपना एक क्लास अपल क्लास से शुरू किया हूं ताकि बड़े आसान तरीके से आप जो है अगर रोज जो जो मैं आपको बता रहा हूं और सारे टेंस को जो एक्जाम्पूस में देता हूं सारे इसको आप अच्छी तरह से रोज बोलें ध्यान दे और सिखें तो आपके लिए इंग्लिस बोलना बहुत ही आसान हो जाएगा इससे और कोई आसान तरीका इंग्लिस बोलाने का नहीं हो सकता है मैं अपना पूरा एक्सपेरियंस आपके सामने रख रहा हूं इंग्लिस बो रूपलंदेंस के दुने कोई प्रेडिक्शन करें में कोई काम करने के लिए जिसकों इंडिफनिट या अनिस्षित करते यानि कि जब यह हम गाया कि बोलते हैं चाहीं हंधी तो ऐसा लगता है कि वह काम हो भी सकता है और नहीं हो सकता तो फ्यूचर मैं पढ़िए ये जो कोई जानता नहीं है आदमे पुछन इक समय αυτा है एक में प्लानि इसी होतीं है कि जिसमें इसान लगता है और एक मपलें यो झी जो भवित मिट आदमी करता है कि हां कर लेंगे तो चलिए आज हम इंडेफिनिट फ्यूचर जिसको बोलते हैं यानि वो फ्यूचर जो गागेगी के साथ खतम होता है इंग्लिश में विल और वर्म का फॉर्श फर्म लगा जाता है उसके बारे में जानते हैं कैसे इस करिश्टेक्टे बना जाता है सभी जानते हैं कि इसका यूज कप करते हैं कि अब से बाद में कोई एक्शन और इवेंट कि जब कोई प्लानिंग की गई हो या कोई प्रेडिक्शन किया गया है तब हम गागे की लगा के बोलते हैं या विल लगा के बोलते हैं मैंने लिखा है कि दिश्टेंस इस तो टॉक तो प्रेडिक्षिन कर रहे हो कि हम करेंगे तो इसके लिए लगा के बोलना चाहिए तो गागे की लगा के बोलते हैं तो गागे के लिए हमें शैल और विल का यूज किया जाता है लेकिन कि modern English में शैल का यूज बहुत कम किया जाता है विल का यूज सबके साथ किया जाता है चाहिए शी इट सिंगलर नंबर चाहिए वी यू दे प्लूरल नंबर हो क्योंकि जब कॉंटेक्शन लंगे से बोलते हैं तो यह नहीं पता चाहता है कि आपके आई के साथ आप शैल लग तो अधिक जगहों पर हमके और विल लगाते हैं लिखने के लिए आप शैल का यूज कर सकते हैं लेकिन चुकि हम इस पोकें इंगलिस सीख रहे हैं तो मैं आपसे ही चाहूँगा कि आप भी विल लगा के ही बोलिए तो जो इसका पॉजिटिव स्ट्चर होता है इसका होता है लेटर गागेगी है तो क्या बोलोगे आई विल टॉक टू यू लेटर तो आपने विल लगाया है विल के बाद जो है टॉक वर्म का फर्स फाम जब भी विल आएगा तो उसके बाद हमेसा आपको वर्म का फर्स फाम ही लगाना पड़ेगा कोई सेकेंड और दूसरा एक्जामपूल है कि मेरा भाई तुमको कल जोइन करेगा तो माई ब्रदर सब्जेक्ट होगा विल आएगा जोइन वर्म का फर्स फाम यू अबज़क्ट हो गया और कल के लिए टुमारो तो क्या होगा माई ब्रदर विल जोईन यू तुमारो एक और ब्रदर सब्सक्राइब के लिए उसके साथ भी लगाया है बोलने के लिए आपको विल लगाना पड़ेगा आप चाहो तो शैल लगा सकते हो लेकिन इंग्लिश में शैल को जनली ओमिट किया गया यह जादे यूज नहीं किया जाता है अब अगर तो आपको बोलना है कि यह बहुत ज्याद आवाज करेगा तो आपने बनाया पॉस्टिव में वर्ब का विल के बाद वर्ब कर फस्सक्राइब अब इसी को निगेटिव बनाते हैं अब निगेटिव में क्या हुता कि विल और नॉट को जब हम एक साथ जोडते हैं तो इंग्लिश बोलते समय उसको ओ उससे बाद में बात करूंगा यहां था कि मैं तुमसे बाद में बात करूंगा तो विल के साथ आप नट लगार अब दो झाल के से तुसरा है my brother will join tomorrow इसका क्या होगा my brother will not यह my brother won't join you tomorrow थीसरा है they will pay your money now तुम्हारे पैसे अभी payment करेंगे तुम्हारे पैसे अभी payment नहीं करेंगे तो थार्टी इक्साम्बल में नीगटिब ने तो क्या होगा they won't pay your money भ्लंन अब यह ओन्हें इन उ ग्सकेर सकते हैं फिसने इंग्लिस है इतना इसी कर सकते हों। विल्ट को वह ओन भोलेंगे और प्रेम और को फ्लनलन कर प्रे अब नेकैंड के नहीं करेगा तो यह ऐ ग्याएंकर उगा इस तो जा मतलब से घृमिक यह ठीजिजए होगा तो सब के साथ क्या लगा के पहले हम बनाते हैं जैसे क्या तुम मुझसे बात में बात करोगे तो क्या होगा क्या से शुरू है तो विल पहले आएगा इस्ट्रक्चर क्या होगा विल सब्जेक्ट वर्ब का फर्श्पम आपजिक ध्यान रहेगा विल के साथ हमेसा वर्ब का फर्श्परम आता है तो आप क्या बहुत है विल यू टॉक्ट टू मी लेटर एक चीज़ी और बताऊं यह विल के साथ और विल नॉट के साथ को सब्सक्राइब बनाया जाता है और कभी कभी इसका यूज जो होता है एक जेंटल एक फ़र्मर एडवाइज के लिए भि यूज किया जाता यह रिक्वेस के लिए और इप एक इसको इन्ट्रुक्रवट के रूप में नहीं सकते हैं लिखा जाएगा इन्ट्रुक्ट यूज लेकिन उसको आप किया पहले शुरू है तो विल से सिरू करें के विल यू टॉक तुमी लेटर दूसरा था कि मेरा भाई तुमको कल जॉइन करेगा अब वही कोश्चन मनाना कि क्या मेरा भाई तुमको कल जॉइन करेगा क्या से सुरू है तो क्या वहलो कि विल माई ब्रदर जॉइन तुमॉरो विल माले ब्रेदे और ज्वाइन इपर सर्फम से रीफ में जने थे नहीं तुम्हारे पैसेये। तो भी मैन्न से और को PayPal मोनीन ओपया है यह यह वर्म का फ़र्म है, लास्ट है, इस फैन विल मेक लॉट सब्लगाइश अब वही कुछन पुछना क्या यह पंक्खा बहुत आवाज करेगा, तो क्या बोलो कि विल इस फैन मेक लॉट सब्लगाइश, अब इंप्रोगेटिभ निगेटिव सममें नहीं लगा कर रिए, सब में नहीं लगा कि जैसे क्या तुम उसे कल क्या तुम उसे बात में बात नहीं करोगे क्या मेरा भाई तुमको कल जॉइन नहीं करेगा क्या वो तुम्हारे पैसे अभी नहीं देंगे और क्या यह फैन बहुत जादे आवाज नहीं करेगा अब क्या के साथ नहीं आ गया इ जो लोगे तो विल नॉट को मुण कर देंगे तब subject अगर हो जाएगा तो क्या है एगा ओन subject वर्ब का फर्स्ट फर्म अबजिक अब इस ही को हम दोनों तरीके से आपको बनाके बतारा हैं पहला है कि विरुटुमे लेटर अब इसको आपको बोलना है क्या मुझे से बात में बात नहीं करोगे तो दो तरीके से बोल सकते हैं पहला क्या होगा दूसरा क्या होगा ओंट यू टॉक्क मिलेटर कामने का में। विल के बाद subject or not आया है यहां पर विल और नॉट एक साथ ओंड हो गया है और subject बाहर आ गया है तो क्या बोलोगे ओंड विल यू नॉट और ओंड यू तॉक्तु मी लेटर दूसरा देखें विल मय ब्रदर जॉइन टुमोडोरू किया मेरा भाई आफको कल जॉइन नहीं करेंगा निगेटीव कट्पा आप करूग infection को जाएगा तो क्या चाहिए का को माइ ब्रदर नट के जॉए नीट यू टुमारो और यह नहीं तु क्या वह को वो तुमारे पैसे नहीं देंगे तो क्या होगा इसको भी दो तरीके से करते हैं तो दो तरीके से कैसे बोलेंगे बहुत ज्यादे आवाज नहीं करेगा तो कैसे कैसे बोलेंगे आप विल दिस फैन नॉट नहीं करेंगे समness घोगा हुगा जारता हम इलेगा जारता है जी सप्हुनके सब्सक्राइबगेätta तो क्या होगा विल इस फैन नॉट थै नॉट भीटवैंत नॉट्सक्राइब करना है तो हम इस फैन नॉट्सक्राइब दी इतंद में श्यांनि ये था आपका पॉलजिटीव ए बिजए ऐस कहां कैसे किस लिए किसके साथ जब आए तो वह फाब हो जाता है। थोड़ेसे रूल्स अलग हैं वह बता हूं। वह साथ पहले आपको डबल्लीस फारम लगाना पड़ेगा। उसके बाद क्या होगा। विल आएगा वर्म का फॉस्पर्ण मतलग्ट है। डबल्लीस फारम का साथ थोड़ा सा अलग हो जाता है तो चलिए अब इसके साथ जैसे इंट्रुगेटी सिंटेंस अगर तो बनाना होगा तो पहले यह देखते हैं कि डाइज फॉर्म औरैस इंट्रुओंऊ विल सब्जेक्ठ वनकर फर्स इपनएच्ट अब जैसे बोलना है कि तुम उसे बात में बात क्यों करोगे आ रहा है तुम तुम उसे बात में कैसे बात करोगे तुम उसे बात में कब बात करोगे तुम उसे बात में किसके साथ बात करोगे वाई लगाओगे क्यों के लिए तुम उसे बात में क्यों करोगे वेर मतलब कहां तुम उसे बात में कहां बात करोगे हूं मतलब कैसे तूम उस्से बाद में कैसे बात करोगे खुं मतलब किसके साथ तो तुम उसे बाद में किसके साथ जात बाया ओना है आपको क्या करना पड़ेगा व्ल आएगा मतलों आगा वर्ब लेकिन को मैंने आपको बताए था कि जो होता है वो होता है सिंगुलर सभ्जेक्ट होता है सबज़ेक्ट होता क्यों किसे बात कि क्वों की सब्जेक्ट की काम करता है विल पर आएगा और अब जैसे तुमसे में कौन बात करें में पाँ क्यों की हो के साथ से मौम रिकिवालो कि's talk to you तो पहले नहीं को प्राइज और फिर्ट और में जिनके बाद ऑबजेक्ट यह जोड़ना है जैसे आपको बोलना है कि तुम कल कौन से किताब खरीद होगे या किसकी किताब खरीद होगे तो कौन से क्या होगा विच और किसी के लिए क्या होगा हूज हो जाएगा तो दोनों हूज और विच के लिए अबजेक्ट बाद में आ जाएगा उसको विल आएगा सब्जेक्ट आएगा जैसे दोनों के नजे देखें रूज्च किताब कल खरीद ओगे और विच मतलब कौन सी कौन सी किताब खरीद हो जो जो जम के बाद का जो बुक जो क्या है वह subject क्या है तो यह आपको मैंने फ्यूजर का पहला पार्ट बताया है जो इंडेपिनित फ्यूचर है जो प्रेडिक्शन होता है जो प्लैनिंग किया जाता है उसके बारे में बताया है जो अंत में गाग एगी आता है लेकिन इसका एक पार्ट मैं थोड़ा से और बताऊंगा भी वह मैं आपको बताऊंगा कि कैसे इंट्रोगेटिव और इंट्रोगेटिव में हम कोस्चन फार्म होते हुए भी हम एक जेंटिल और पॉलाइट रिक्वेस्ट की रूप में कैसे अपने कोश्चन को हम डालते हैं यानि कि हम कोश्चन नहीं करते हैं कोश्चन के जगह पे हम एक रिक्वेस्ट बनाते हैं तो मैं आप उसको अभी बता रहा हूं हां तो जैसे मैं बता रहा था कि जो इसका इंट्रोगेटिव निगेटिव है एक बहुत अच्छा तरीके से इसका यूज किया जाता है हमेश उसको जैसल पर Łेक तरहे साथ होता है उसको जैसल के जैसल लिए उसके से उसका लेका dough नियुकर फोलाइट बतां लेकिन उसी को हम इंट्रोगेटिव निगेटिव करेंगे तो बिषीच करेंगे अनुनेय करना बिंति करना यह ज्यादे जब बिंती करना जुक के बात करना होगा तो हम उसी चीज जो हम inrogative negative में बात करेंगे एक्जामपुल के लिए जैसे आपको बोलना है कि क्या तुम मेरे साथ डांस करोगे एक गोष्चन नहीं हुआ आपक इसी से रेकोष्ट करना चाहते हैं English में कि कि आप मेरे साथ बांस करेंगे तो आप कोश्चन के रूप में बोलेंगे लिकिन बोलने का तरीकर होगा तो आप इंग्लिस में कैसे है और बोलोगे विल्यू डांस बित भी तो क्वेंट नहीं हुआ अपने रिक्वेस्ट किया बढ़या बोले कि will you dance with me लेकिन उसको और जाए आग्रा करना है बिंती करना है बिनाय करना है तो आप उसको क्यों लोत के तो आप देखिय को बोले करा तो गया रहा हुए अग्री अर्ट मुशस करां डांपने उसको कैसे बोलो जैंडर यह जाए हुए रहे तो आपलोर यह व्युच्छ है włas अग्रस्त की तो एद्यों क्या गिर उटी प्तव है तरस्षार कि करने हैं तो क्या कर भूंब जाए अ 150 इन्हेमाव जैसे आप रिक्रिष्ट करना किया कि उसे शाधी करोगे तो क्या बहुत पूनी मेडियल तो आपने जाते हैं नहीं किया Crown jen merciful और यादे उसको आगरा करना है तो यह तो तीन इग्जांपूले इसी तरह इसी तरीके से आप बहुत सारे जो है आप इग्जांपूल्स बना सकते हैं आप प्राई कर सकते कि कैसे इस इंट्रोगेटिव निगेटिव को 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 जंग के अलवा हम रिक्वेस्ट में पॉलारी र क्वार्स कर सकते हैं ज יש आज आप जब करने कर रहा है तो क्या इन कि Here you come to my house जा एं कहुत तो क्या बोलों ये इन नयर कि क्या आप विडिन काम जाइड उन्द छोंगwritten द्रीफस्ट किया लिए उया जसे भी कम जोना खुराऊ सबस्रेग में अगर तो निगेटिव बोलोगे तो क्या बोलोगे ओंट यू कम तो माई हाउस ऑन डिनर तुनाइट तो आपने देखा है रिक्वेस्ट किया तो जब आप बोलेंगे प्रैक्टिस करेंगे तो आपको पता चल जाएगा इक कैसे इंट्रोगेटिव और इंट्रोगेटिव नि इसको लगा करके आप जो है रिक्वेस्ट जेन्टिल पॉलाइट रिक्वेस्ट या बिशीच कर सकते किसी के साथ तो यह था आपका इसको अगले बताएंगे जा रहे हैं आज के लिए इतना तो ध्यान से पढ़िए और समझे और सब्सक्राइब करना मत भूले नमस्कार